नमस्ते दोस्तों, मैं आज आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ फ्लेयर की तरफ से राइटोमीटर। ये है एक्स एग्जीक्यूटिव राइटोमीटर है। नॉर्मल राइटोमीटर जो है मैंने अपने चैनल पे दिखाया है। राइटोमीटर का जो लार्ज वाला वर्जन है जेल का, वो भी मैंने दिखाया है। और ये वाला जो है ये राइटोमीटर एग्जीक्यूटिव है। और ये जो पेन है ये नया नहीं है, मार्केट में अवेलेबल है, पर इसमें थोड़ा सा नया डिज़ाइन उन्होंने किया है। राइटोमीटर जो नॉर्मल है वो आप लोग इस्तेमाल कर चुके हैं, पर ये वाला जो है ये प्रीमियम लुक दे रहा है। ये दो अलग-अलग कलर्स में अवेलेबल है। एक तो है गोल्डन जो मेरे पास है, दूसरा एक है जो क्लिप होगा वो होगा कॉपर फिनिश का, यानी कि कॉपर की तरह लग लगेगा ये, कॉपर प्लेटिंग लगेगा ऐसा। और ये वाला जो है ये गोल्ड प्लेटेड है। और बाकी तो नॉर्मल ऐसा एक पैकेट आपको मिल जाएगा। और ये जो इसका जो प्राइस है ये पचास रुपये उन्होंने कर दिया है। नॉर्मली पच्चीस रुपये में आपको नॉर्मल राइटोमीटर पेन मिल जाता है, और पच्चीस रुपये ज़्यादा बढ़ोतरी करके उन्होंने एक डिज़ाइनर पेन आपको दिया है। नॉर्मल जो राइटोमीटर पेन है और इसमें ज़्यादा अंतर नहीं है technology in terms of refilling. Refill जो है वो सेम ही है, इसमें हाइट जो है वो भी सेम है, सब कुछ सेम ही है, पर इसमें एक लुक दिया गया है। लुक वाइज अच्छा है कि आप एक राइटोमीटर पेन से लिख रहे हैं, आ, उसमें आपको अलग-अलग कलर्स मिल जाते हैं ऑप्शंस। ग्रीन कलर को छोड़कर बाकी पर्पल कलर आपको मिल जाता है, पिंक मिल जाता है, येलो मिल जाता है, पर्पल कलर मिल जाता है क्लिप का और बॉडी का, और सफ़ेद के अंदर। पर ये वाला जो है ये एक नया है, आप इसे ले सकते हैं। दो अलग-अलग डिज़ाइन में ये अवेलेबल है। ये वाला जो है मेरे पास है, ये आप देख सकते हैं, ये फ्लेयर लिखा हुआ है, यहाँ पर ब्रांडिंग है फ्लेयर का, और यहाँ पर बहुत ही चमचमाता हुआ डिज़ाइन गोल्ड कलर यहाँ पर दिया गया है। बेसिकली क्या किया है, प्लास्टिक के ऊपर भी प्रिंट किया जा सकता है, पर प्लास्टिक के ऊपर प्रिंट नहीं करके उन्होंने यहाँ पे एक कोट कर दिया है। प्लास्टिक का ही ये जो क्लिप है इसके ऊपर हल्का सा एक मेटल रिंग चढ़ा कर इसके ऊपर ये दिया है। इससे क्या होता है, प्लास्टिक से मेटल के ऊपर अगर आप कोटिंग करते हैं तो ये जो शाइनिंग है वो ज़्यादा होता है। क्लिप जो है वो भी मेटल का है, ये ऊपर का पोर्शन मेटल का है, अंदर का नहीं है। और नीचे का जो डिज़ाइन है ये आप देख सकते हैं ब्लैक दिया गया है। बेसिकली ये फाउंटेन पेन का दिया गया है एक लुक। फाउंटेन पेन अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो अगर आपने फाउंटेन पेन हीरो कंपनी का इस्तेमाल किया होगा या देखा होगा कहीं पर, तो आप लोग जानते हैं कि हीरो कंपनी, पायलट कंपनी, ये जो बहुत पुराने कंपनी थे, आ, ये फाउंटेन पेन बनाते थे। क्लिप जो है वो गोल्डन कलर का होता था या कॉपर प्लेट यानी कि कॉपर का एक डिज़ाइन होता था, और नीचे की तरफ अलग सा होता था।
उसी तरीके का एक स्टाइल यहाँ पे दिया गया है Flair Writo Meter executive में। अंदर अगर खोलकर देखें तो आप देख सकते हैं ये जो है अंदर प्लास्टिक का ही है, ऊपर एक कोट किया गया है, हल्का सा एक मेटल का कोट है और इसीलिए ये ज़्यादा चमचमाता लग रहा है। और ये जो पेन है ये प्लास्टिक का ही है, नॉर्मल जो आ, सब कुछ प्लास्टिक का है, पर इसमें एक दिक्कत ये है कि नॉर्मल जो राइटोमीटर पेन है उसमें आप इंक लेवल देख सकते हैं यहाँ से, ये इस वाले में आप इंक लेवल नहीं देख सकते हैं। बाकी जो डिज़ाइन है वो पैटर्न सेम ही है। राइटोमीटर पेन में जिस तरीके का पैटर्न होता है ग्रिप में यहाँ पर एक पैटर्न होता है हल्का सा, ताकि ये स्वेट करने पर कोई प्रॉब्लम ना करे, यहाँ पर भी वही है। ब्लैक पेन इस्तेमाल करने का एक चलन आ गया है आफ्टर पेंटोनिक लॉन्च हुआ है उसके बाद से बहुत सारे लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इसमें ये एक बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है, ब्लैक और गोल्डन कलर का एक कॉम्बिनेशन है। रिफ़िल जो है वो नॉर्मल राइटोमीटर का जो रिफ़िल होता है वही रिफ़िल है और दस हज़ार मीटर तक का ये चलने वाला रिफ़िल है, ये दावा किया जाता है, यहाँ तक रिफ़िल भरा हुआ है। ये स्पेशल एक रिफ़िल है, प्रोप्राइटरी रिफ़िल, तो आप रिफ़िलिंग बहुत अच्छी तरीके से कर पाएंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। चलिए लिख के देख लेते हैं कि ये पेन जो है ये कितने का है, आ, मतलब ये जो निब है, ये जो टिप है, ये इसका साइज़ कितना है, क्या देता है क्या नहीं देता है। राइटोमीटर के जितने भी पेन्स है वो 0.5 mm के ही होते हैं, तो I am sure मुझे ये भी zero point five M M ही लग रहा है। ये है Writometer executive, 0.5 mm का ही है ये, पचास रुपये का है। दिखने में अच्छा लग रहा है लुक वाइज, इसीलिए ये पचास रुपये का है। आप इसे पोस्ट करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं, देखिए अच्छा लग रहा है। तो आप कमेंट करके मुझे बताइए कि आप अगर ये पेन इस्तेमाल करते हैं तो कितने दिनों से करते हैं, कैसा लगा आप लोगों को। और ये पेन अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो ज़रूर ख़रीदिए। कलर छूट जाता है या नहीं ये भी कमेंट करके बताइए। और हमारे चैनल में नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और लाइक कर दीजिए। धन्यवाद।